U S के Vermont स्टेट में ग्रीन माउंटेन नेशनल फॉरेस्ट का पार्ट ग्लस्टनबेरी माउंटेन, जिसके पास Bennington, वुडफोर्ड, शॉफ्टबरी, ग्लस्टनबेरी और समरसेट टाउन्स को जोड़ती हुई एक जगह बनती है जिसे Bennington Triangle बोलते हैं। Hello, welcome back to Black Horror Hindi channel. तो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Bennington Triangle ये नाम सबसे पहले न्यू इंग्लैंड के पैरानॉर्मल ऑथर जोसेफ सिट्रो नाइनटीन नाइंटी टू में रेडियो पे इंटरव्यू के दौरान दिए थे। Bennington Triangle में जो टाउन्स आते हैं जैसे ग्लस्टनबेरी और समरसेट, इन दोनों टाउन्स को घोस्ट टाउन भी बोला जाता है। ग्लस्टनबेरी में सिर्फ नौ लोग रहते हैं और समरसेट में छह। एटीन्थ या नाइनटीन्थ सेंचुरी हो, ग्लस्टनबेरी में पॉपुलेशन कभी ढाई सौ से ज्यादा हुआ नहीं है। ग्लस्टनबेरी टाउन जिसे बहुत बार बसाने की कोशिश की गई, लेकिन वो कभी बसा ही नहीं। एटीन्थ सेंचुरी में इस जगह पे पहले बिगफुट देखे जाने की रिपोर्ट है। एक दिन एक स्टेज कोच मीन्स घोड़ा गाड़ी बहुत सारे पैसेंजर्स को लेकर रोड पे जा रहा था, लेकिन वो स्टेज कोच रुक गया क्योंकि रात का समय था और बहुत तेज बारिश हो रही थी, जिससे रोड पे पानी भर रहा था और रास्ते में भी काफी मिट्टी हो गई थी। स्टेज कोच का ड्राइवर अपने लैंटर्न को लेकर नीचे उतरता है। रास्ते में जो मिट्टी थी उसमें उसे बहुत सारे बड़े साइज के फुटप्रिंट्स दिखाई देते हैं। वो सोच में पड़ जाता है, ये फुटप्रिंट्स किसी इंसान के तो लग नहीं रहे। अचानक से उस स्टेज कोच के जो घोड़े रहते हैं वो बहुत आवाज करना शुरू कर देते हैं। तभी जंगल की ओर से बहुत जोर से दहाड़ने की आवाज आती है। सारे पैसेंजर्स डर जाते हैं और विंडो से बाहर देखते हैं कि कोई क्रिएचर जंगल में से आ रहा है। वो बहुत बड़ा था, इतना कि अगर वो चाहता तो उस घोड़े गाड़ी को उठा सकता था। लकीली वहां किसी को कुछ नहीं होता है। वो पास में आता है, फिर जंगल में इमीडिएट भाग जाता है। ड्राइवर की हालत तो बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। सभी ने बताया कि उसकी बस दो रेड कलर की आंखें शाइन कर रही थी। वो छह फीट से भी ज्यादा लंबा था और उसकी पूरी बॉडी पे हेयर थे। उस वक्त उसे Bennington मॉन्स्टर नाम दिया गया था। इस Bennington Triangle में नाइनटीन फोर्टी फाइव से लेकर के नाइनटीन फिफ्टी तक बहुत से लोग मिस्टीरियस तरीके से गायब हुए हैं, जिनका पता आज तक नहीं चल पाया है। वैसे मुझे पूरा यकीन है कि सिर्फ इतने ही लोग नहीं गायब हुए होंगे। एनीवे, हम आज उन्हीं गायब हुए लोगों की स्टोरीज को जानेंगे।
नाइनटीन फोर्टी थ्री में नवंबर के मंथ में एक शिकारी जिसका नाम कार्ल हेरिक था और एज थर्टी सेवन, वो अपने कज़न भाई हेनरी के साथ शिकार पे जाता है। ग्लेस्टनबेरी टाउन के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में दस मील दूर शिकार पे जाते हैं ये दोनों। शिकार के दौरान दोनों अलग हो जाते हैं। हेनरी तो कैंप साइट पे वापस आ जाता है, लेकिन कार्ल हेरिक कैंप साइट पे रिटर्न नहीं आता है। जब अंधेरा होने लगता है तब हेनरी को कार्ल की चिंता होने लगती है। वो वहां के अथॉरिटीज से कांटेक्ट करता है। तीन दिन के बाद कार्ल हेरिक की बॉडी उसकी राइफल्स के साथ मिलती है। जहां पे कार्ल की बॉडी मिली थी वहां पे बहुत सारे भालू के ट्रैक्स भी मिले थे। कार्ल हैरिक के एटॉप्सी रिपोर्ट में ये बताया गया कि उसकी बॉडी को किसी ने स्क्विज्ड कर दिया था, मतलब निचोड़ दिया था। जैसे हम कपड़ों में से पानी निकालने के लिए कपड़े को निचोड़ते हैं, उस तरह से कार्ल हैरिक की बॉडी को किसी ने निचोड़ दिया था। उसका जो लंग्स था वो उसकी पसलियों से ही पंक्चर हो गया था। ये काम कोई भालू क्या कोई भी जानवर नहीं कर सकता है। कार्ल हैरिक के साथ क्या हुआ, ये किसने किया था, वो अभी तक मिस्ट्री बनी हुई है। एक चौहत्तर इयर्स के हंटिंग गाइड थे जिनका नाम मिडी रिवर्स था। ये वहां के जंगल के एक एक जगह को अच्छे से जानते थे। बारह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को ग्लस्टनबेरी के साउथ वेस्ट के जंगल में शिकारियों के ग्रुप को ये गाइड कर रहे थे। शिकार करने के बाद ये लोग कैंप में रिटर्न आ रहे थे। मिडी रिवर्स इस ग्रुप से आगे आगे चल रहे थे। कुछ देर में वो किसी को नजर नहीं आते हैं। सभी को लगता है कि शायद वो कैंप में चले गए होंगे। कैंप साइट पे इस ग्रुप को मिडी कहीं नजर नहीं आते हैं। ये लोग सोचने लगते हैं कि मिडी जंगल से अच्छे से वाकिफ हैं, हो सकता है ये कहीं चले गए होंगे। यही सोचकर वो लोग ज्यादा परेशान नहीं हुए। लेकिन जब बहुत टाइम हो गया और मिडी आए नहीं, तब वहां सर्च एंड रेस्क्यू अथॉरिटीज को कांटेक्ट किया गया। मिडी रिवर्स एक बहुत फेमस और रिस्पेक्टेड इंसान थे, सो उनकी खोज के लिए तीन सौ वॉलंटियर्स की टीम लगी थी। साथ ही मैसाचुसेट्स से आर्मी भी आई थी। आठ दिन लगातार सर्च किया गया लेकिन वो नहीं मिले। बस उस जंगल में एक स्ट्रीम के पास मिडी रिवर्स की राइफल की एक गोली मिली थी, जिससे ये अज्यूम किया जाने लगा कि हो सकता है मिडी यहाँ स्ट्रीम में गिर गए हों, लेकिन इसके भी कोई निशान नहीं मिले। वहां न कोई एनिमल अटैक के निशान मिलते हैं, ना किसी और चीज के। सभी को यकीन था कि मिडी रिवर्स को जंगल में रहने की पूरी नॉलेज है, हो सकता है कि कुछ दिन के बाद वो सामने आएंगे, लेकिन वो आज तक सामने नहीं आए। कहाँ गए, क्या हुआ उनके साथ, कोई नहीं जानता है।
Bennington टाउन में दिसंबर एक नाइनटीन फोर्टी सिक्स में एक अठारह साल की कॉलेज स्टूडेंट पॉला वेल्डन गायब हो गई थी। वो Bennington टाउन कॉलेज की स्टूडेंट थी। वो कैंपस के एक रूम में एलिजाबेथ जॉनसन नाम की एक और लड़की के साथ रहती थी। एलिजाबेथ ने बताया कि वो ये बोलकर बाहर गई थी कि वो वॉक करने जा रही थी। वो बस जीन्स और रेड जैकेट पहनकर निकली थी। कॉलेज के पास एक छोटा सा गैस स्टेशन था जिसके ओनर डेविड फेगर ने बताया कि पॉला जो है वो बहुत ओड बिहेव कर रही थी और उससे वहां लॉन्ग ट्रेल पे जाने का डायरेक्शन पूछ रही थी, जो उसने बता दिया था। वो वहां पे लॉन्ग ट्रेल पे जाती है जहां एक एल्डर कपल भी हाइकिंग कर रहे थे। कपल ने बताया कि वो पॉला से करीब सौ यार्ड पीछे थे। इतनी दूरों से उन्होंने पॉला को उस ट्रेल के एक मोड़ पे जाते देखा था। उसके बाद वो उन लोगों को नहीं दिखी थी। एक और हाइकर ने बताया कि चार बजे रास्ते में उसे पॉला मिली थी और पूछ रही थी कि ये लॉन्ग ट्रेल कहाँ तक जाता है। उस हाइकर ने बताया था कि ये लॉन्ग ट्रेल कनाडा तक जाता है। उसके बाद thanks बोलकर पॉला आगे जाने लगी। उसके बाद पॉला किसी को आज तक नहीं दिखी। ये जितने भी विटनेसेस थे इन लोगों ने एक चीज कॉमन बताई, वो ये कि पॉला जो थी वो रेड कलर की जैकेट पहनी थी। दूसरे दिन जब पॉला कॉलेज नहीं आई तब उसकी खोज शुरू हुई। एटलीस्ट एक हजार volunteers, police, fire fighters, aircraft surveillance और एफ बी आई भी इस केस को ज्वाइन करती है। यहाँ तक कि पॉला वेल्डन की इंफॉर्मेशन देने वालों के लिए prize money five thousand dollar भी रखा गया था, लेकिन पॉला के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली। पॉला वेल्डन का ये केस काफी फेमस हुआ था। पॉला के फादर ने बताया कि सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन को सही से लीड नहीं किया गया था। इस केस के सात महीने के बाद Bennington टाउन को अपना पुलिस डिपार्टमेंट मिलता है। पॉला कहाँ गई, उसके साथ क्या हुआ, वो कहाँ चली गई, किसी को कुछ नहीं मालूम है। कुछ लोगों का मानना था कि पॉला जो है वो हो सकता कनाडा तक चली गई हो। खैर, कोई कुछ नहीं जानता है उसके बारे में। सब एक ही चीज बताते हैं कि उस दिन पॉला जो थी वो रेड कलर की जैकेट पहनी थी। पॉला वेल्डन केस के तीन साल बाद exact same date December first को नाइनटीन फोर्टी नाइन को एक ex military man James Tedford, जिनकी एज सिक्सटी एट इयर्स थी, वो इस Bennington Triangle के विक्टिम बने। ये केस काफ़ी स्ट्रेंज था। जेम्स टेडफोर्ड के अर्ली लाइफ के बारे में कोई नहीं जानता। ये तो क्लियर नहीं था कि जेम्स ने शादी कब की थी, लेकिन नाइनटीन फोर्टी में उनकी वाइफ की एज अट्ठाईस और जेम्स की उनसठ थी।
उस वक्त वो सर्विस में थे। वॉर खत्म होने के बाद वो घर रिटर्न आते हैं तो उनकी वाइफ गायब रहती है। उनकी वाइफ का कोई ट्रेस नहीं मिलता है। अगर वो खुद से घर छोड़कर जाती तो लेटर छोड़ जाती या अपने सामान को ले जाती या अपने साथ अपने कपड़े और ज्वेलरी को ले जाती, लेकिन वो सारी चीज़ें वहीं घर पे थी। उन्हें किसी ने भी कहीं आते जाते नहीं देखा। इस घटना के बाद जेम्स काफ़ी अकेले और दुखी रहने लगे थे। नाइनटीन फोर्टी सेवन में वो Bennington में बने सोल्जर्स हाउस में रहने लगे। जेम्स Vermont के सेंट अल्बान में अपनी फैमिली से मिलने गए थे। बस से सेंट अल्बन से Bennington पहुंचने में नॉर्मली आठ घंटे लगते हैं, लेकिन उस दिन वेदर ख़राब था और स्नोफॉल भी बहुत ज़्यादा हो रहा था, जिस वजह से बस काफ़ी लेट हो रही थी। Bennington लास्ट स्टॉपेज था। बस में टोटल फोर्टीन पैसेंजर्स थे। Bennington टाउन में बस पहुंचने से पहले ग्रीन माउंटेन नेशनल फॉरेस्ट के रूट से गुजर रही थी। सबने जेम्स को पीछे की सीट पर सोते हुए देखा था। इस रूट से होते हुए बस Bennington में आकर रुकती है। सब बस से उतर जाते हैं, लेकिन जेम्स टेडफोर्ड कहीं दिखे नहीं। वो गायब हो गए थे। उनका लगेज वहीं था, बस का टाइम टेबल और उनकी टिकट वहीं सीट पे थी, लेकिन जेम्स वहां पर नहीं थे। उनकी सारी चीज़ें वहीं थी, लेकिन वो खुद नहीं वहां मौजूद थे। सब बहुत हैरान थे कि चलती बस से कैसे कोई गायब हो सकता है। पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया तो बस में बैठे सभी पैसेंजर्स ने बताया कि जेम्स कहीं नहीं उतरे थे। Bennington से पहले जिस रूट से बस आ रही थी उस वक्त वो सो रहे थे और उस रूट से लेकर के Bennington के बीच बस कहीं नहीं रुकी थी। James Tedford Green Mountain Forest के रूट और Bennington के बीच में गायब हो गए थे। ये मिस्ट्री बनी हुई कि चलती बस से जेम्स टेडफोर्ड कहाँ चले गए, वो कहाँ गायब हो गए। जेम्स टेडफोर्ड केस के दस महीने के बाद अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी को एक आठ साल का लड़का पॉल जेप्सन गायब हो जाता है। पॉल अपनी फैमिली के साथ ग्लस्टनबेरी माउंटेन के बेस पे एक फार्म था, वहां रहता था। पॉल अपने मदर के साथ पिकअप ट्रक में गया था। उसकी मदर फार्म के पास ट्रक जहां पार्क करती है, ये वही जगह थी जिसके आसपास अठारह साल की पॉला वेल्डन को देखा गया था। पॉल की मोम उसे ट्रक में बैठाकर ये बोलकर जाती है कि तुम यहाँ से कहीं नहीं जाना, मैं अभी गाय और बकरियों को खाना देकर आधे घंटे में आती हूँ। जब पॉल की मोम आधे घंटे के बाद वहाँ आती है तो वहाँ पॉल कहीं नहीं था। उसकी मोम उसे बहुत खोजने लगती है, बहुत आवाज़ें देती है, लेकिन पॉल कहीं दिखता नहीं है। पुलिस को कांटेक्ट किया जाता है, बहुत सारे वॉलंटियर्स भी ज्वाइन करते हैं पॉल को खोजने में। खोजी डॉग्स का भी यूज़ किया जाता है। वो डॉग उस ट्रक से पॉल के सेंट को पिकअप करके ग्लस्टनबेरी माउंटेन के पास जाकर सेंट को खो देते हैं। वे वहीं घूमते रहते हैं।
पॉल के फादर ने बताया कि पॉल हमेशा ग्लस्टनबेरी माउंटेन में जाने की बात करता था। इस माउंटेन को बहुत अच्छे से सर्च किया गया, लेकिन पॉल कहीं नहीं मिला, न किसी को दिखा। पुलिस को यकीन था कि पॉल मिल जाएगा क्योंकि उसने भी रेड कलर की जैकेट पहने रखी थी। रेड वाइब्रेंट कलर है, इसलिए कोई ना कोई पॉल को जरूर देखा होगा। लेकिन पॉल का कोई ट्रेस नहीं मिल रहा था। किसी ने भी पॉल को नहीं देखा था। इसी माउंटेन के पास पॉला वेल्डन को भी लास्ट देखा गया था, जो रेड जैकेट पहनी थी। फिर अब पॉल भी गायब हो गया था उसी जगह से, वो भी रेड कलर की जैकेट पहना था। इन दोनों घटना के बाद रेड कलर के कपड़े पहनकर वहां उस ग्लस्टनबेरी माउंटेन पे या आसपास घूमना अनलकी मानने लगे वहां के लोग। पॉल जिप्सन के गायब होने के सोलह दिन के बाद अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ पचास को फेरिडा लेंगर नाम की एक लेडी गायब हो गई थी, जिनकी एज तिरेपन इयर्स थी। वो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ग्लस्टनबेरी माउंटेन के पास समरसेट रिजर्वायर पे कैंपिंग और हाइकिंग के लिए जाती हैं। कैंपिंग के दौरान अट्ठाईस अक्टूबर की मॉर्निंग को ये लेडी अपने हस्बैंड मैक्स और कजन्स के साथ हाइकिंग और हंटिंग के लिए निकलती है। कुछ देर चलने के बाद एक पतली सी नदी पड़ती है। वहां ये लोग जाते हैं और फेरिडा स्लिप करके उस नदी में गिर जाती है। उसे चोट तो बिल्कुल नहीं लगती है, लेकिन इसके बाद सब हंसने लगते हैं। फेरिडा सभी से बोलती है कि वो कैंप में जाकर चेंज करके आती है, फिर आगे चलेंगे। ये बोलकर फेरिडा वहां से चली जाती है। हस्बैंड मैक्स और कजन्स फेरिडा का वहां नदी के पास वेट करते हैं। जब एक घंटे से ऊपर हो जाता और फेरिडा वहां नदी के पास नहीं आती है, तब उनके हस्बैंड और कजन्स को चिंता होने लगती है। वो लोग कैंप में आते हैं और कैंप में बाकी लोगों से फेरिडा के बारे में पूछते हैं। सभी बताते हैं कि फेरिडा यहाँ कैंप में नहीं आई है। सभी लोग परेशान हो जाते हैं कि नदी और कैंप के बीच में रास्ता, वहां से फेरिडा कहाँ चली गई। सभी लोग मिलकर फेरिडा को बहुत खोजते हैं, लेकिन वो मिलती नहीं है। फिर वो लोग अथॉरिटीज को कांटेक्ट करते हैं। सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू होता है। सर्च टीम अपने साथ डॉग्स, हेलीकॉप्टर, बहुत सारे वॉलेंटियर्स लाई थी और यहाँ तक कि सोल्जर्स भी शामिल हुए थे। लगातार पांच दिनों तक ऑपरेशन चला, लेकिन फेरिडा कहीं नहीं मिली। सब बहुत हैरान थे कि नदी और कैंप के बीच ज्यादा दूरी नहीं थी और फिर रास्ता भी बहुत क्लियर और साफ था। फिर इस बीच फेरिडा कहाँ चली गई थी? एक बात और बता दे रही हूँ कि फेरिडा जो लेडी थी, उन्हें घने जंगल में कैंपिंग और हाइकिंग का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस था। वो आउटडोर पर्सन थी और वो यहाँ भी कैंपिंग कर चुकी थी। फिर ट्वेल्थ मई नाइनटीन फिफ्टी वन को समरसेट रिजर्वायर के पास बिल्कुल ओपन एरिया में फेरिडा की बॉडी मिलती है।
इस एरिया में भी काफ़ी बार सर्च किया गया था, लेकिन उस वक्त बॉडी नहीं थी। सबसे बड़ी बात कि इस एरिया को डॉग्स भी कई बार सर्च किए, लेकिन उन लोगों को फरीडा का कोई सेंट क्यों नहीं मिला था? क्या किसी ने यहाँ फरीडा की बॉडी को लाकर रख दी थी? उस दिन किसी ने भी किसी तरह की चीखने चिल्लाने की आवाज़ भी नहीं सुनी थी। बॉडी पूरी तरह से डिकम्पोज्ड हो गई थी, इसलिए कुछ भी पता नहीं चल पा रहा था कि फरीडा के साथ उस दिन क्या हुआ था। इसके बाद कुछ और लोग भी गायब हुए जिनके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। सिक्स्थ मई नाइनटीन फिफ्टी को मार्था जोन्स नाम की एक लड़की गायब हो गई। उसके पेरेंट्स ने बताया कि वो शायद बॉयफ्रेंड के साथ चली गई हो। जब बॉयफ्रेंड से इंक्वायरी हुई तो उसने बताया कि वो खुद मार्था को ढूंढ रहा है कि वो बिना बताए कहाँ चली गई। वहाँ ग्लेस्टनबेरी माउंटेन पे बहुत सर्च किया गया, लेकिन कुछ पता नहीं चला। थर्ड दिसंबर को फ्रांसिस क्रिसमैन नाम की एक लड़की अपने घर से ये बोलकर जाती है कि वो फ्रेंड के घर जा रही है, शाम तक आ जाएगी, लेकिन वो कभी अपने फ्रेंड के घर पहुंची ही नहीं। उसके लिए भी सर्च ऑपरेशन स्टार्ट हुआ था, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला। रेडिट पे मुझे एक स्टोरी मिली जिसमें हस्बैंड वाइफ उस माउंटेन की तरफ जो हाईवे था वहां से गुजर रहे थे। हस्बैंड कार को रोकता है, वो फ्रंट की विंडशील्ड क्लीन करता है और वाइफ जो रहती है वो बैक साइड की विंडशील्ड को क्लीन करती है। क्लीन करने के बाद जब वो अपनी वाइफ को आवाज़ देता है तो देखता है कि उसकी वाइफ वहां कार के पीछे नहीं है। वो बहुत खोजता है। कुछ दिनों तक सर्च ऑपरेशन चला, लेकिन उसकी वाइफ कहीं नहीं मिली। नाइनटीन फोर्टी नाइन में थ्री हंटर्स मिस्टीरियस तरीके से गायब हो गए थे। इसके अलावा और भी बहुत सारे हंटर्स और फिशरमैन इस Bennington Triangle से मिस्टीरियस तरीके से गायब हो गए।
अठारह सौ बानवे में एक मिल के वर्कर हेनरी ने अपने एक दोस्त का मर्डर कर दिया था एक बड़े से पत्थर से मारकर। जब उससे रीजन पूछा गया तो उसने बताया कि पत्थरों से स्ट्रेंज आवाज आ रही थी कि इसे मार दो। उसे मेंटल असाइलम में एडमिट कराया गया, जहां से वो भाग गया था।
ऑथर जोसेफ सिट्रो इन सब चीज़ों के पीछे किसी पैरानॉर्मल चीज़ का हाथ मानते हैं। जो नेटिव्स अमेरिकन हैं उनका मानना है कि ये जगह पूरी तरह से श्रापित है। रिपोर्ट्स बताती हैं इस जगह पे बहुत कुछ स्ट्रेंज होता है। यहाँ सडनली मौसम चेंज होता रहता है। जो प्लांट्स हैं वो ओड एंगल्स में निकलते हैं। यहाँ पे U F Os, Bigfoot, strange creatures देखे गए हैं। साथ ही बहुत सारी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ भी होती है। सालों से लोग बताते हैं कि न जाने कितनी बार यहाँ आसमान में बहुत बार स्ट्रेंज लाइट देखी गई है। कभी कभी बहुत अजीब सी आवाज़ें आती हैं। साथ ही वहाँ के माउंटेन से अजीब सी स्मेल भी आती है।
फोल्कलोर के अकॉर्डिंग यहाँ के माउंटेन्स श्रापित हैं। यहाँ पे लोग जाने से अवॉइड करते हैं। बस लोगों को दफनाने के लिए यहाँ का लैंड यूज़ किया जाता था। वहाँ के native American Algonquin tribe इन पहाड़ों पे जाने के लिए हमेशा मना करते हैं। उनके अकॉर्डिंग ये श्रापित पहाड़ है, मैन ईटर्स है, मीन्स नरभक्षी पहाड़ है, जिस पे खड़े होने से ये आपको अपने अंदर समा लेता है, आपको खा लेता है। ये मैन ईटर पत्थर पहाड़ों में घूमते रहते हैं और जगह चेंज करते हैं। इन लोगों का मानना है कि यहाँ दूसरी दुनिया में जाने के बहुत से रास्ते हैं, मीन्स बहुत सारे पोर्टल्स हैं यहाँ पर। ये मिस्टीरियस तरीके से गायब हुए लोग Missing four one one के लिए बिल्कुल फिट हैं। Bennington Triangle जो है वो बरमूडा Triangle की तरह फेमस तो नहीं है, लेकिन यहाँ सदियों से लोग गायब होते आ रहे हैं। दोस्तों, ये थी Bennington Triangle में मिस्टीरियस तरीके से गायब हुए लोगों की रियल स्टोरीज। आपको आज की स्टोरीज कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको ज़रा से भी पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आपके पास कोई स्टोरी है तो चैनल से शेयर कीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और जो लोग इस चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलती हूँ अगली वीडियो में। Till then bye and take care.